Hello students, today we are going to study about feeling to read in your EBS book. This is our second lesson. इस lesson में हम लोग ऐसे ऐसे लोगों के बारे में पढ़ेंगे जो सारीरिक रूप से विकलांग थे लेकिन उन्होंने कभी हार नहीं मानी वे कभी चुनोतियों से भागे नहीं बलकि उनका सामना किया इस एक्सरसाइज में हम लुईस ब्रेल और हेलन केलर के जीवन के बारे में जानेंगे और हमें उनके जीवन से प्रेरना लेनी चाहिए और हमें प्रेरित होना चाहिए The sense organs are the physical means by which all living things see, hear, smell, taste and touch हमारी जो sense organs है जो ग्यानेंद्रिया है और physical means है जो बाहरी आवरन से हमें हमारे चारों और जो परिवर्तन हो रहे हैं जो भी क्रिया कलाप हो रहे हैं उनके बारे में यह हमें जानकारियां देती हैं हमें इसको देख कर, सुन कर, सुन कर, स्वाद से या तच के द्वारा feel करते हैं, महसूस करते हैं Each sense collects information about the world and detects changes within the body Body, यह जो sense organs हैं, यह हमारे चारों जो परिवर्तन हो रहे हैं, वो सारे जानकारियां collect करती हैं और हमें हमारे body को इसकी जानकारियां देती हैं, जो जानकारियां हमारे brand के पास जाती हैं Both people and animals get all of their knowledge from their sense and that is why our sense are so important Both, चाहे वो मनुस्य हूँ, चाहे जानवर हूँ, सभी को जो जानकारियां मिलती हैं, जो भी अपने information चारों से प्रात होती हैं वो उनको, उनके sense organs के थ्रू ही पता चलती, इसलिए अगो पता होगा, पता चल गया होगा, कि हमारे लिए sense organs कितनी जरूरी हैं, कितने महत्वपुन हैं Some people do not have one or the other of their sense working properly, कुछ लोग के साथ क्या होते हैं, यह कुछ sense organs अच्छे तरह से उनका काम नहीं करता हैं यह किसी की आखें नहीं होती हैं, वो अंधे होते हैं, को बहरे होते हैं, और कांड काम नहीं करता है, हाना The differently ever make the most of their other sense to know about the world around them तो ऐसे स्थी में वो दूसरे sense organs का प्रयोग अच्छे से करते हैं, कुछ खास रूप में करते हैं, जैसे कि कोई अगर अंधा है, वो देख नहीं सकता है, वो छू का किसी को महसूस करता है, यह उनकी सुनने की जो तिवर्ता होती है, वो ज्यादा हो जाती है वो किसी भी छोटी कम धोनी को भी वो लोग सुन लेते हैं, यह चू कर महसूस कर लेते हैं, कोई गर पैदल भी चल कर आ रहा है, उनके पैर की चाप को भी वो लोग महसूस कर लेते हैं, ओके The visually impaired or those who cannot see, make the most of their other sense, such as touch, hearing, smell and taste People who are visually impaired can learn to read by using a special system called breathe तो ऐसे लोग जो visually impaired है, जो देखने में आसक्चाम है, जो देख नहीं सकते हैं, वो लोग क्या करते हैं? अपने दूसरे sense organs का, such as touch से की महसूस करना, सुनना, सुनना, टेस्ट, स्वाल देना, इन सारे पर ज्यादा dependent होते हैं, इससे वो अचानकारियां ताप करते हैं जो देखने में आसमर्थ हैं, ऐसे लोग जो पढ़ाई करते हैं, उन लोग का पढ़ाई special system script दो होता है, जिसको बोलते हैं braille script, braille lippy इस lippy में क्या होता है, the braille script enables blind and partially sighted people to read and write through touch ऐसे लोग जो होते हैं, braille script क्या होता है, वो dot के जैसा होता है, dot है, उसको लोग छू कर महसूस करते हैं, और छूने से ही वो छू कर ही पढ़ने के लिए सिखते हैं braille script है, जिसको लूइस braille ने develop किया है, वो भी एक अंधे थे, आगे इसके आगे लूइस braille की बारे मागे पढ़ाई होगी using the braille script, blind people are able to read and write just like ordinary people और braille script के मध्यम से, उसकी मदद से, ऐसे जो व्यक्ती हैं, जो दिब्यांग व्यक्ती हैं, ऐसे व्यक्ती साधारन ordinary people के जैसे वो लोगी पढ़ते हैं, लिखते हैं, वो लोगी पढ़ते हैं